सो दोस्तों, आधार, आदाब, अभिनंदन आप सभी का। मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल पे। आज हम सीखेंगे photoshop की मदद से कैसे Light Rays बनाई जाती है। देखिए, मैंने एक photo ली हुई है, ये एक जंगल की फोटोग्राफ है और वहां से एक वाइट कलर का स्काई पीछे दिखाई दे रहा है। ऐसे ब्लू स्काई हो सकते हैं, बहुत सारे स्काईज हो सकते हैं। सबसे पहले हमने कंट्रोल जे की मदद से एक नई लेयर बनाई। उसके बाद हम सब्जेक्ट में जाते हैं, कलर रेंज के उसमें। कलर रेंज में जब हम गए तो यहाँ पर आप देखिए एक हाईलाइट का ऑप्शन आता है, उसको हमने सेलेक्ट करके इसका फ्यूजीनेस को हमने कम किया। अच्छा, रेंज में आप देखिए, रेंज जब आप घटाते बढ़ाते हैं तो ये वाइट को कम या ज़्यादा सेलेक्ट करता है। तो मोटा मोटा आप मान के चलिए कि हमने एक अप्रॉक्सीमेट लगभग 230, 229 के आसपास सेलेक्ट किया। इसमें जो वाइट वाला एरिया है वो अधिकतर सारा वाइट वाला एरिया सेलेक्ट हो गया। कंट्रोल जे की मदद से हमने उसकी एक नई लेयर बना ली, मतलब नई लेयर पे हमारे पास वाइट कलर का जितना भी एरिया था वो सेलेक्ट हो गया। उसको हमने कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लिया। उसके बाद हम जाते हैं Radial Blur में। Radial Blur को आप जूम सेलेक्ट करके 100 अमाउंट देके और सेलेक्ट कर लीजिए रेस कहाँ से आनी है। अब आप इसको ओके कर लीजिए। अब आप देखेंगे ओके करने के बाद एक रेज ऐसा लग रहा है जैसे फॉग रेज आपके सामने से निकल के आ रही है। कंट्रोल जे की मदद से आप उसको और बढ़ा सकते हैं उन लेयर्स को, और इन दोनों को हमने मर्ज करके कन्वर्ट स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लिया। फिर हमने डबल क्लिक करके लेयर में अंडर लेयरिंग में हम चले गए। अंडर लेयर में जब हम जाते हैं तो वहां पर अगेन हाईलाइट और शेडो को हम कम ज्यादा कर सकते हैं ऑल्ट की मदद से। फिर हम आते हैं फिल्टर, ब्लर और फील्ड ब्लर में। फील्ड ब्लर इस ब्लर को फील्ड के हिसाब से ब्लर कर सकता है। आप अलग-अलग जगह पे जाके, क्योंकि कैमरा पूरा एंगल में फोकस्ड में नहीं होता है, कहीं-कहीं पर ब्लर होता है, तो हम फील्ड ब्लर की मदद से हम कहीं पर भी हल्का हल्का ब्लर दे सकते हैं, जिसकी तरह वो रेज जो है हमारी लगभग लगभग ओरिजिनल जैसी लगे। तो देखा आपने दोस्तों कैसे Light Rays बनाते हैं। ये Light Rays आप जंगलों में सन रेज के थ्रू किसी भी स्टाइल में आप इसको बना सकते हैं। तो photoshop में सन रेज बनाना आज हमने सीखा। नेक्स्ट वीडियो पे हम मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।